पश्चिम बंगाल में शिक्षक भर्ती घोटाले के बाद राज्य सरकार ने कैबिनेट की बैठक बुलाई है। बताया जा रहा है कि पार्टी में बड़ा फेरबदल हो सकता है। इस बैठक में नए मंत्रियों के नाम आने की संभावना है। ये फेरबदल पार्टी की छवि सुधारने के लिए की जा रही है। नए मंत्रियों में जिनके नाम की चर्चा सबसे तेज है, उनमें बीजेपी से तृणमूल कांग्रेस में आए babul supriyo का नाम शामिल है। आपको बता दें कि babul supriyo केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं और वर्तमान में बालीगंज विधानसभा से उपचुनाव में टीएमसी से उम्मीदवार बनकर जीत हासिल की थी। केंद्र में मंत्री रहे बाबुल को मंत्रिमंडल से जुड़ी जानकारी भी है। इसके अलावा पार्थ भौमिक और तापस राय का नाम भी लिस्ट में है। जहां तापस राय विधायक हैं और पार्थ भौमिक की अगर बात करें तो तृणमूल कांग्रेस के कद्दावर नेता में से एक माने जाते हैं, जिनकी जमीनी पकड़ अच्छी है। वैसे मुख्यमंत्री ने इस फेरबदल को लेकर किसी से कोई जानकारी साझा नहीं की है। बंगाल में SSC घोटाले में गिरफ्तार पूर्व मंत्री पार्थ चटर्जी के पास तीन मंत्रालय थे, उद्योग, आईटी और पार्लियामेंट्री अफेयर्स। खबर तो ऐसी निकलकर सामने आ रही है कि mamata banerjee बड़ा फेरबदल कर सकती हैं, जिनमें हो सकता है कि अधिकतर नेताओं से इस्तीफा मांग लिया जाए और नए चेहरे को शामिल किया जाए।